इलाइची यानि की कार्डिमिम ये सिर्फ खाने चाई या सूप में स्वाट बनाने के लिए नहीं है बलकि इसे हम अपने सेहत सुधाने के लिए भी खा सकते हैं भारतिय आयरवेट और पुराने चाईनीज मेडिकल वीसर्चर्ज ने भी इस बात को हमेशा धोराया है कि इलाइची के बहुत सारे रहस्यमय और छुपे सेहत से जुड़े फाइदे हैं जो सर्थी खासी से लेके स्तबन दोश यानि की इरेक्टेल डिसफॉंक्शन चैसी समस और भारतिय आयरवेट तो इसे शरीर की तीनों दोश यानि की कॉफ वद और पिट का संतुलन बनाने रखने में असरदर उपार मान चुका है तो चले अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल आसकाई गुरू को सब्सक् नहीं इसे सर्दी खासी और सांस लेने की समधान किया जाता है यह इसलिए क्योंकि और तुरन्त कैफ मन पन पनने वाले म्यूकुस को बढ़ाने नहीं देता और उसे जुड़ी परिशानियों को रोपता है जैसे अस्थमा और ब्रॉंकाइटिस इलादी चुर्ण नाम का एक आयरुवेदिक चुर्ण सभी आयरुवेदिक दबाये बेचने वाले दुकानों में बड़ी आसानी से मिल जाता है जिसका सबसे महत्वपूर्ण सामगरी है इलाइची और ये अस्तमा के इलाज में काम करता है आप इलाइची डली हुई चाय अगर सर्दियों के मौसम में पीए तो सर्दी खासी को हमेशा के लिए अलविदा खेदोगे पाचन शक्ति बढ़ाता है आयरिवेद और उनानी चिकित साहों के अनुसार काली इलाइची हमारी पाचन शक्ति बढ़ाने में बहुत असरदार साबित हुआ है एसिडिटी, कॉंस्टिपेशन यानि की कब्चे सी समस्या का ही तुरंत निवारन है ये हमारे पेट में बुरे बैक्टिरिया को पलने नहीं देता और पेट में एसिट की मात्रा समान्या बनाया रखकर बैलेंस बनाया रखता है ये पेट दर्थ में भी आराम देता है एक चमच इलाइची का पाउडर अगर आप उबले हुए पानी में डाल कर अगर 10-15 मिनिट बाद रोज खाना खाने के बाद पीए तो अपचन से जुड़ी समस्या नहीं होगी उल्टी होने से रोपता है इलाइची, सौफ और सेहत को अगर आप पानी या दूद में मिला के पीए तो आपको उल्टी नहीं होंगे भूप बढ़ाता है आयरुवेट के अनुसार बच्छों में अगर आपको भूप बढ़ाना है तो इलाइची का पाउडर, सौफ पाउडर और पिसा हुवा अद्रप को मिला के खाये तो भूप बढ़ेगी सिर्फ बच्छे ही नहीं, बढ़ों के लिए भी ये उतना ही फायदेमन्द है शरीर को डीटॉक्स करता है जब हम बिमार पढ़ते हैं, तो हमारे शरीर में टॉक्सिक पतार्थ की मात्रा बढ़ जाती है और इलाइची के सेवन से ये टॉक्सिक पतार्थ घट जाते हैं और शरीर डीटॉक्सिफाय हो जाता है मोटा पे इसे बचाता है ये पाचन शक्ती बढ़ाता है और शरीर में खलाब कॉलिस्टरॉल को पनपनने से रोकता है जिससे आप मोटे नहीं होते दिल की बिमारी से बचाता है आपका blood pressure कम करता है अपने कौन में ठककी या यानि की oxygen होने से रोकता है और आपको दिल की बिमारीों से बचाता है चैंसर होने से बचाता है एलाइची में antioxidant पाये जाते है तो इसके powder को अगर हम चाई या खादिय पदार्थ में मिलाए तो हम आगे चल कर cancer मुक्त रह सकते है दातों और सासों के बद्मू को रोगता है इलाइची खाने से सासों में बद्मू नहीं और ये मुह में बैक्टीरिया को पनपनाने से रोगता है जिससे दातों की सदन भी नहीं इसलिए तो ज्यादतर मौथ फ्रेशनस में इलाइची पाई जाती है तो देखा दोस्तों इतनी छोटी से इलाइची के बड़े बड़े फाइदे अगर आपको इलाइची के और भी फाइदों के बारे में पता है तो कमेंट जरूर करें आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और अगले वीडियो तक के लिए अलवेता दोस्तों धन्यवारे